So hello everyone, welcome to our online learning platform S P Notifier. So today we discuss a topic two hundred important topics of NEET physics, जिसमें सारे important concepts मैं बच्चों एक साथ बता दूंगा आपको रिव्यू के साथ में। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले two fragment explosion of a bomb at rest. ये एक बच्चों मोमेंटम कंजर्वेशन के बेस पे सवाल है। आपको पता है एक बॉम्ब है, तीन पार्ट में डिवाइड हो गया है, दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर जा रहे हैं, तीसरा पार्टिकल का वेलोसिटी कहाँ होगा और वो कहाँ जाएगा बच्चों, ये सवाल है। नीट टू थाउजेंड थर्टीन का सवाल देख सकते हो आप, इसके लिए सबसे बेस्ट। दूसरा, recoil of atom due to emission of photon as a result of electron de excitation. ये बच्चों सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये, इसमें एटम वाले चैप्टर में आप देख सकते हो इस कंसेप्ट को। तीसरा, nucleus at rest emit alpha particle momentum velocity relation energy sharing. J E E के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन नीट में कभी कभार आ सकता है बच्चों, फिर भी आपको देख के जाना है। रेडियोएक्टिविटी में सबसे ज़्यादा फेमस सवाल को कितना रेडियोएक्टिव पदार्थ डिके होगा, कितना शेष बचेगा, कितना रिमेनिंग रहेगा, जो भी है वन रेशो टू की पावर एन माइनस वन, ये प्रोफाइल सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Transistor in C E configuration, common emitter configuration सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, सबसे ज़्यादा। आई इनपुट जो है बच्चों आई बेस, I output जो है आई सी। बीटा और अल्फा में रिलेशन पूछता है, बीटा एक से बड़ा होता है, अल्फा एक से छोटा होता है बच्चों। Beta equals to I C upon I B, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट बच्चों, इस पर न्यूमेरिकल आते हैं directly. Velocity exchange for head on elastic collision between identical balls बच्चों, जिसका मास सेम होता है उसमें इलास्टिक कोलिजन का कंसेप्ट पूछा जाता है आपसे, जो कि सबसे ज़्यादा इजी होता है। अगर दोनों की मास इक्वल है तो वेलोसिटी एक दूसरे में एक्सचेंज हो जाती है। एनर्जी कंजर्वेशन भी लगा सकते हो आप, इलास्टिक कोलिजन पता आपको एनर्जी जो होता है मोमेंटम कंजर्वेशन और एनर्जी कंजर्वेशन दोनों लगते हैं। Power sharing in electrical circuit, NEET two thousand nineteen सबसे अच्छा एग्जांपल है इसका। इसमें पावर शेयरिंग बल्ब वाला क्वेश्चन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बल्ब के अलावा एक प्रोफाइल और बताता हूँ मैं आपको, हीटर वाला, जिसमें हीटर को सीरीज में जोड़ देते हो टाइमिंग पूछता है, पैरेलल में जोड़ देते हो टाइम पूछता है। Bulb series parallel combination. Colour coding of resistor बच्चों, कलर कोडिंग ऑफ रजिस्टर में ये नहीं है आपको एक रेजिस्टेंस दे दिया उसमें चार कलर दे दिया आपको उसका टोटल रेजिस्टेंस पूछेगा, वो ट्वेल्थ क्लास का सवाल है। इसमें सवाल ऐसे आएगा बच्चों कि एक बार जेईई मेन दो हज़ार उन्नीस अप्रैल में एक सवाल देखना बच्चों, कौन सी शिफ्ट का है मुझे पता नहीं है, बट उसमें क्या दे रखा है, व्हीटस्टोन ब्रिज जो है बच्चों उसमें चार रेजिस्टेंस लगा रखे उसमें कलर का सवाल ऐड किया है उसने, तो वो जब सबसे ज़्यादा अच्छा सवाल बनता है कलर कोडिंग के ऊपर। हालांकि वो R equal to A B plus minus C D percentage वाला जो है टॉलरेंस वाला, वो तो है सभी कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। हालांकि नीट टू थाउजेंड नाइनटीन के पेपर को देख के लगता नहीं है पेपर हार्ड आएगा। वैसे नौ आता है non ohmic conductor gallium arsenide I V characteristic. बच्चों आपको पता है नॉन ओमिक डिवाइस होती है, जो भी पी एन जंक्शन डायोड होते हैं इनके लिए डायनामिक रेजिस्टेंस फाइंड आउट किया जाता है। आई we curve जो होता है वो स्ट्रेट लाइन नहीं होता। दसवां, determinant of internal resistance of cell using potentiometer. बच्चों डायरेक्टली फॉर्मूला आता है small r equals to capital R L one minus L two upon L two. फॉर्मूले में आपको L one L two R की वैल्यू दी होगी, स्मॉल are find out करना होगा, कोई बुराई वाली बात नहीं है इसमें। चलो आगे दस eleventh number, charge redistribution in capacitor. बच्चों आपको पता है दो कंडक्टर्स आपस में आप इनको एक वायर से कनेक्ट करोगे तो इनमें चार्ज तब तक ट्रांसफर होता रहेगा जब तक दोनों में कॉमन पोटेंशियल नहीं आता, और उस कॉमन पोटेंशियल का formula C one V one plus C two V two divided by C one plus C two.
कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ट्वेल्थ वाला question, stretching of cylindrical wire passing over a series of dies, R equals to N square into R naught. बच्चों नीट टू थाउजेंड थर्टीन में देखोगे आप फोर टाइम्स कर दिया तो सिक्सटीन टाइम्स हो जाएगा बच्चों। बहुत ही ज़्यादा इजी सवाल है, ये नीट टू थाउजेंड थर्टीन में पूछा गया, आप जाके देख सकते हो। Focal length of lens when thickness T, aperture R over D and refractive index mu given हो आपको बच्चों। ये प्रोफाइल भी देख के जानी है आपको। कंडीशन ऑफ मिनिमम डेविएशन सबसे ज़्यादा important, R one R two जो होगा बच्चों वो ए बाई टू होगा, two I equals to del M plus A, I होगा वो ई के इक्वल होगा, mu equals to sine del M plus A by two divided by sine A by two. इसका सबसे एक कंडीशन और बताता हूँ, सबसे फेमस है जो नीट में सबसे ज़्यादा famous, silvering of prism. Silvering of prism की एक ट्रिक बताता हूँ बच्चों, लिख लो, mu equals to sine I upon sine A. वैसे mu equals to sine I upon sine R करते हो, लेकिन उसमें mu equals to sine I upon sine A कर देना, आपका डायरेक्ट आंसर आ जाएगा। फिफ्टी नंबर पे बात करते हैं Zener diode as voltage regulator. ये आपको पहला तो नाम ही याद रखना है कि जेनर डायोड वोल्टेज रेगुलेटर में काम में आता है। और एन सी ई आर टी का फोर्टीन पॉइंट फाइव जो एन सी ई आर टी का एग्जाम्पल है वो आपको देख के जाना है। ये एन सी ई आर टी से सवाल बनता है सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, जेईई मेंस में आ रखा है बच्चों, नीट में आने के भी हंड्रेड परसेंट चांसेस है। वेलोसिटी सिलेक्टर क्यू ई, इसमें लॉरेंज फोर्स जीरो हो जाता है बच्चों, V equals to E by B आता है, सबसे इंपॉर्टेंट रिजल्ट है वेलोसिटी सेलेक्टर का। Q E vector plus V cross B जो होता है बच्चों वो जीरो हो जाता है। फिर आता है बच्चों फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन, अगर एफ हो तो frequency of variation of kinetic and potential energy two F हो जाएगा, where x equals to A sine omega t, U जो प्रोपोर्शनल होगा वो साइन स्क्वायर ओमेगा टी के, और के जो होगा वो कॉस स्क्वायर ओमेगा टी के प्रोपोर्शनल होगा। रेजोनेंस ट्यूब का सवाल है बच्चों, एंड करेक्शन निकालना पड़ता है, न्यू जो आता है two F L two minus L one, E जो आता है L two minus three L one by two आता है। डायरेक्ट ई वाला सवाल सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पूछा जाता है बच्चों। फिर आता है बच्चों vehicle emitting sound approaching huge wall, fifty fifty application काम में लगते हैं बच्चों इसमें, ये आपने पढ़ा होगा। फिर आता है बच्चों wire bent into circle resistance, इसको पैरेलल में काम में लेते हैं बच्चों, और कई बार थीटा और फिर थ्री सिक्सटी माइनस थीटा पे भी आ जाता है, जो दूसरा डायग्राम देख रहे हो बच्चों आप। ये एक्स और वाई के बीच में आपको इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस फाइंड आउट करना होता है, जो आप इजीली कर सकते हो बच्चों पैरेलल कॉम्बिनेशन यूज़ करके। फिर आता है बच्चों वायर लूप मैग्नेटिक इंटरेक्शन, इसमें या तो आपको फ्लक्स पूछ सकता है या फिर इंड्यूस्ड ई एम एफ पूछ सकता है बच्चों। ये भी आया हुआ है बच्चों, नीट टू थाउजेंड सेवनटीन या एटीन में आया हुआ है ये वाला प्रोफाइल। डेविसन जर्मर एक्सपेरिमेंट बच्चों, वोल्टेज रेंज आपको याद रखनी है forty four to sixty eight, और ठीक ये पीक इंटेंसिटी जो होती है फिफ्टी और fifty four fifty four volt पे होती है बच्चों, और lambda equals to zero point one six five nanometer and lambda equals to two D sine theta Bragg equation काम में आती है बच्चों, ये आपको याद रखना है। इस वाई डी एस सी में आपको पता है कि वेव ऑप्टिक्स का सबसे फेमस सवाल जो है बच्चों वो वाई डी एस सी है और या फिर पोलेरॉइड है, जो सबसे ज़्यादा पूछे गए हैं बच्चों। वाई डी एस सी में दो एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे आपको पुट करवाए हैं, solved example ten point four N C E R T, solved example ten point one N C E R T, देख के जाना है बच्चों। Oscillation of bar magnet T two pi under I upon M B H, application आपको पता है बच्चों, एक दूसरे के ऊपर मैग्नेट रख दोगे, इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया आप निकाल ही लोगे, टाइम पीरियड आ जाएगा आपके पास। फिर आता है बच्चों displacing charge W equals to Q V final minus V initial.
डिस्प्लेसमेंट मेथड आता है बच्चों रे ऑप्टिक्स में, इसमें आते एफ इक्वल टू डायरेक्ट याद रखना है capital D square minus X square upon four D, S naught equal to root H one S two. T I R सबसे ज़्यादा फेमस है बच्चों, ये नीट टू थाउजेंड नाइनटीन में भी आया हुआ है। T R T I R जब आई जो होगा वो थीटा सी के इक्वल सी से ज़्यादा हो जाएगा तो टी I R हो जाएगा बच्चों। इसमें एक फिश वाला कंसेप्ट आता है बच्चों, ये जो डायग्राम दिख रहा है आपको इस पर ही एक फिश वाला सवाल आता है, वो भी आपको देख के जाना है बच्चों। ट्वेंटी एट पे बात करते हैं image of sun, image of size of upon focal length बराबर object of size upon object distance, ये भी आपको पता होना चाहिए बच्चों। मिरर कंसेप्ट में आता है, लेंस में भी आता है। Minimum distance of common fringe lambda big into N equals to lambda small equals to N plus N, ये सब ये कंसेप्ट आता है minimum distance of common fringe का। Changing extension spring W equals to half K X two square minus X one square. इसी तरह से changing current through L W equals to half L I two square minus I one square. वैसे ही changing voltage of capacitor W equals to half C V final square minus V initial का होल स्क्वायर। फिर आता है बच्चों आर वाला concept, magnetic effect of current से R equals to M V upon P Q B. M V को आप मोमेंटम लिख सकते हो, पी पी को रख सकते हो root two M kinetic energy या root two M Q into V naught, V naught voltage है बच्चों डिवाइडेड बाई क्यू बी। ये प्रोफाइल सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, किसकी रेडियस कितने टाइम्स हो जाएगी अगर चार्ज को टू टाइम्स कर दे, काइनेटिक एनर्जी को थ्री टाइम्स कर दें। फिर न्यूक्लियाई वाले चैप्टर में R equals to R naught A की पावर वन बाई थ्री, अगर कॉपर की इतनी है तो एल्यूमिनियम की कितनी होगी। फिर आता बच्चों गैल्वेनोमीटर का अमीटर में कन्वर्जन, अगर गैल्वेनोमीटर के पैरेलल में एक लो रेजिस्टेंस लगा दे जिसको आप शंट बोलते हो बच्चों, तो ये अमीटर में कन्वर्ट हो जाता है और इसमें आप ये वाली प्रोफाइल यूज़ कर सकते हो। ये वाला फॉर्मूला सबसे ज़्यादा इक्वल्स टू आता है, I A equals to I G one plus G S, जो रेंज निकालते हैं। गैल्वेनोमीटर को वोल्टमीटर में कन्वर्ट करने के लिए क्या करोगे, एक वो ज़्यादा अमाउंट का जो रेजिस्टेंस होगा वो उसके सीरीज में जोड़ दोगे बच्चों, और सीरीज कॉम्बिनेशन में आपको पता है V R equals to I G G plus R होता है, V equals to I R ही लगाया, कोई बड़ी बात नहीं की है बच्चों इसमें। नंबर बात करते हैं थर्टी फाइव का, बेंडिंग ऑफ मैग्नेटाइज रोड और बार मैग्नेट बच्चों नीट टू थाउजेंड थर्टीन में आप देख सकते हो, यही वाला सेम प्रोफाइल था बच्चों, थीटा इक्वल्स टू सिक्सटी दे रखा था शायद मेरे हिसाब से, और आंसर भी यही था, M dash equals to two M upon pi. सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बच्चों मैग्नेटिज्म मैटर मटीरियल वाला चैप्टर है इसमें, और आप देख सकते हो मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज ऑफ मटीरियल वो आप इसमें देख सकते हो। थर्टी सिक्स में बात करें सेम रेंज, रेंज होती है थीटा नाइन्टी माइनस थीटा पर रेंज सेम होती है। एक चीज़ और मैं बता देता हूँ आपको, forty five plus theta forty five minus theta पर रेंज सेम होती है। टी वन और टी टू का मल्टीप्लीकेशन बच्चों टू are upon जी के इक्वल होता है। ए ट्रिपल ई दो हज़ार तीन में भी आया हुआ है सवाल कि टी वन टी टू जो होता है मल्टीप्लाई वो किसके प्रोपोर्शन होता है बच्चों, आर के। आर और एच वन एच टू में relation R equal to four root H one H two where H one H two is the height of theta and ninety minus theta. फिर आता बच्चों सर्कुलर मोशन में A centripetal V square upon R, A tangential D V by D T, A resultant निकालोगे, ए सी का स्क्वायर प्लस ए टी का स्क्वायर का रूट कर दोगे, direction of A R vector with respect to V vector tan theta equals to A C by A T. ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बच्चों। कॉन्वेक्स ब्रिज में आप देखोगे तो M V square upon R and M G वाला कंपोनेंट आएगा, वी सी एफ जो होगा बच्चों रूट जी आर आ जाएगा।
एक्रोटिज्म पढ़ना है तो पढ़ लो बच्चों, नहीं तो कोई ज़्यादा जरूरी नहीं है, हालांकि एक बार आया हुआ सवाल इसलिए इसको पढ़ लिख दिया है। एक्रोमेटिज्म में omega one equal to upon omega two equal to minus F one upon F two, omega is dispersive power, एक बार देख लेना बच्चों इसको भी। Forty L looping of the loop U is greater than equal to root five G L आएगा बच्चों। ये actually root five G L वो वेलोसिटी है बच्चों, इसको कहीं से भी एंटर कराओ अपना लूप कंप्लीट कर लेगा। वाई डी एस सी में सबसे important equation I equal to four I naught cos square phi by two. फिर आता है बच्चों ये स्मूथ और रफ वाला, अगर स्मूथ है तो डिस्टेंस होगा half g sine theta T one square, जहाँ पे जी कंपोनेंट चेंज हो जाएगा g sine theta minus mu cos theta into T two square, ये रफ पे आ जाएगा। स्काई अपीयर्स ब्लू बच्चों स्कैटरिंग की वजह से दिखता है बच्चों, थ्योरेटिकल सवाल मत छोड़ना बिल्कुल भी नहीं। टू थाउजेंड नाइनटीन में देख लिया आपने, थ्योरेटिकली थ्योरेटिकल भरा हुआ था पूरा पेपर। फिर मेलस लो बच्चों पोलराइजेशन में I dash equal to I naught cos square theta, unpolarise light polarise light में आई नोट बाई टू का डिफरेंस आ जाता है, और average of cos square theta which is equal to one by two. फिर कैपेसिटर बच्चों विद डाइइलेक्ट्रिक सीरीज और पैरेलल में बच्चों एरिया डिवाइड हो एरिया डिवाइड हो डिस्टेंस डिवाइड हो, दो ही कंसेप्ट आते हैं। वर्क एनर्जी थ्योरम में बच्चों W all equals to change in kinetic energy K final minus K initial, work perform by the all the forces half into, इसको we final का स्क्वायर माइनस we initial का लिख लिख, लिख सकते हो, या आप इसमें एम का डिवाइड कर दोगे तो ये मोमेंटम बन जाएगा। S equals to T cube by three वाला क्वेश्चन बच्चों वर्क एनर्जी पावर में देख के जाना, S equals to T cube by three वाला क्वेश्चन। फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में लेमडा इक्वल्स टू बारह चार सौ अपॉन ई सबसे ज़्यादा फेमस सवाल, और E P equals to phi naught plus K maximum, all profile of glass notes. Horizontal pipe में बच्चों Bernoulli equation A one V one equals to A two V two, यहाँ Bernoulli equation P one plus half rho V one square plus P two plus half rho V two square, या चेंज इन प्रेशर निकालोगे तो half rho V two square minus V one square आ जाएगा। बात करते हैं फोर्टी नाइन पर total energy S H M E naught equals to half m omega square A square, over one time period average kinetic energy E naught by two होती है one by four m omega square A square, या एवरेज पोटेंशियल एनर्जी लिखोगे वो भी ई नोट बाई टू होती है one by four m omega square A square, where sine square omega t का या कोस स्क्वायर ओमेगा टी का वन बाई टू होता है बच्चों। कैपिलरी राइज फॉर्मूला देख लेना बच्चों एक बार, वैसे आता नहीं है, बहुत कम चांसेस है, फिर भी आप एक बार नोट कर जाना, H equals to two T R rho g cos theta. Glass lens बच्चों mu equals to three by two dipped into water, सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा ये F W equals to four into F A लिख रखा ना, ये तो कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बच्चों, इसको तो देख के जाना, रे ऑप्टिक्स की आत्मा है ये। फिफ्टी टू की बात करते हैं बच्चों, ट्रूथ टेबल हर साल सवाल है, फिफ्टी टू को तो नोट कर लो, हर साल का सवाल है। और नेट ऑन नेट गेट, सारे गेट का बच्चों ट्रूथ टेबल आपको देख लेनी है। और ये एस पी लेसन चैनल पे मैंने ये सारे गेट्स के बारे में बता रखा है, वहाँ पे जाके भी देख सकते हो सारे गेट्स को कैसे सोल्व करते हैं, क्या है सिस्टम। एस पी लेसन हमारा चैनल है, आप उसमें जाके देख सकते हो। Fifty three shift due to a slab, ये भी आया हुआ है बच्चों, दो दो तीन बार आया हुआ है नीट पे सवाल। S equal to T one minus one minus one upon mu, glass slab के लिए जो होगा बच्चों म्यू वन पॉइंट फाइव हो जाएगा, तो ये टी बाई थ्री आ जाएगा। आप देख सकते हो इस पर कोई सा भी सवाल आया म्यू की वैल्यू पुट कर देना, टी की वैल्यू पुट कर देना, शिफ्ट आ जाएगा आपके पास।
Single slit deflection में बच्चों सबसे ज़्यादा central bright two lambda D by A where A is the slit width and D is the screen distance. Charge particle acceleration from rest q v naught is equal to half m v square where v naught is the accelerating potential difference, ये भी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। छप्पन में बात करें बच्चों जंक्शन टेम्परेचर की, इसको रेजिस्टेंस की जैसे सोल्व करोगे तो मेरे हिसाब से सबसे ज़्यादा अच्छा है, because resistance वाला पढ़ लो चाहे ये पढ़ लो, बात एक ही है। ये हीट ट्रांसफर का सवाल है बच्चों और ज़्यादा ही फेमस है कुछ ये भी। Displacement and distance around path reversal between T one and T two, A U minus A I और डी पूछोगे तो ए you plus ए आई आ जाएगा, एक बार देख लेना इसको। एटी ग्राफ में बच्चों सबको याद रखना है कि area under A T graph change in velocity देगा और एरिया वेलोसिटी भी दे सकता है in case of initial velocity zero हो तो चेंज इन वेलोसिटी कैसे आएगा बच्चों, फिर फाइनल वेलोसिटी आएगी आपके पास जो आएगा। फिर बात करते हैं बच्चों heat supplied Q at constant pressure P, delta W equals to Q by R. Thermodynamics का सवाल है बच्चों, सबसे ज़्यादा फेमस प्रोफाइल। सिक्सटीन बात करें between two states delta U zero होगा बच्चों for all process between I to F या one to two, Q one minus W one equals to Q two minus W two equals to Q N minus W one, सबके लिए सेम रहेगा। रेडियोएक्टिविटी में अभी बात करिए N equals to N naught one by two की power N where N equals to T upon T half, ये पूरे रेडियोएक्टिविटी की जान है बच्चों। From wave equation finding lambda phase difference phi equals to two pi by lambda into X. Limiting wavelength X ray हालांकि नहीं है सिलेबस में लेकिन एन टी ए के पेपर में दिया हुआ था तो बच्चों एक बार देख लेना आप भी। S C upon lambda minimum which is equal to E naught where V naught equals to accelerating voltage. एक फॉर्मूला याद करने में कोई बुराई वाली बात नहीं होगी, आ गया सवाल तो अपना चार नंबर करेक्ट हो जाएगा। Damped oscillation, unitary method of decay. Damped oscillation बच्चों आपको पहले तो एन सी ई आर टी की जो डेफिनेशन है वो पढ़ के जानी है बच्चों। Lens in contact one upon F contact which is equal to one upon F one plus one upon F two where P contact equals to P one plus P two. Sixty six की बात करते हैं बच्चों, variation of g with height और variation of g with depth, ये ग्रेविटेशन की जान है। One minus two H upon R और ये G S upon R upon R plus H का whole square. G on the surface of the earth, G S equals to G M upon R square, इसको डेंसिटी में भी पूछ सकता है, डिपेंडेंस भी पूछ सकता है। ये सारे प्रोफाइल आपको देख के जाने एक बार। For rolling round object transitional kinetic energy K E half M V naught square, वो K square upon R square, वो one plus K square upon R square. तो आपको देखो transitional kinetic energy, rotational kinetic energy, total kinetic energy का रेशियो पूछेगा क्या आएगा, one ratio K square upon R ratio one plus K square upon R square. Fractional of transitional energy, ये देखो आर स्क्वायर अपॉन की, ये दोनों का रेशनल ले लिया बच्चों आपने, ट्रांजिशनल रोटेशनल का या टोटल का भी ले सकते हो आप, किसी भी तरह घुमाओ आपको ये कंसेप्ट याद होना चाहिए। फिर आता है बच्चों कनेक्टिंग टू कनेक्टिंग स्फेयर्स बच्चों, इसमें आपको याद रखना है Q one plus Q two which is equal to Q one dash plus Q two dash, because charge कभी पहले जितना था बाद में भी उतना रहेगा बच्चों, या K Q one dash upon R one which is equal to K Q two dash upon R two, या Q one dash upon Q two dash which is equal to R one upon R two.
या मैं बोलूँ चार्ज जो है वो डायरेक्टली रेडियस के प्रोपोर्शनल है। सैटेलाइट वाला बच्चों टी जो है V naught root G M by R. एक जियो स्टेशनरी सैटेलाइट के बारे में थोड़ा सा याद रखना है, टी जो होता है वो ट्वेंटी फोर आवर्स होता है, H equal to six hour which is equal to छत्तीस हज़ार kilometre. Close organ pipe, open organ pipe, इसका वीडियो भी मैंने डाल रखा है बच्चों एस पी लेसन चैनल में, वो भी आप देख सकते हो। इसमें जो रेशियो रहता है वन टू थ्री रहता है, इसमें वन थ्री फाइव रहता है। Each capacitor C V, minimum capacitor कितने लगेंगे वो एम इंटू एन होगा। ये रोज वाला सिस्टम देख लेना बच्चों, कितने रो में कितने कैपेसिटर जमेंगे, ये भी सबसे अच्छा प्रोफाइल है। Charging of neutral capacitor, work done by source which is equal to two into energy store, याद रखना बच्चों, because अपन लिखते हैं एक्चुअली में जो हाफ सी we square लिखते हैं वो आधा तो वो वेस्ट हो जाता है और आधा ही बचता है अपने पास। एनर्जी ऑफ सैटेलाइट बच्चों U equal to minus G upon, ये total energy, kinetic energy, potential energy, इन तीनों में relation E equal to minus K equal to U by two, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट। सेवेंटी नाइन की बात करें, relation between maximum particle velocity and wave velocity, सबसे ज़्यादा we maximum omega ए या two five F A, V wave जो होता है लैम्डा एफ, दोनों का रेशो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इक्वेशन दे देता है आपको, डायरेक्ट पूछता है we particle क्या होगा, we wave कितना होगा, डायरेक्ट आप फॉर्मूला लगा के आंसर निकाल सकते हो बच्चों। बात करते हैं eighty, spring block collision at maximum compression और maximum extension, common velocity V C माननी है आपको, इसको सोल्व करना है, वर्क एनर्जी पावर का सवाल है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एजेंट डिलीवर कांस्टेंट पावर बच्चों, ये दो प्रोफाइल तो इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वी जो है वो टी की पावर हाफ के और एक्स टी की पावर थ्री बाई टू के प्रोफाइल बच्चों, दोनों क्वेश्चन आए हुए हैं ये। फिर बात करते हैं हम एटी टू का। फिर बच्चों ये किसी मीडियम में आपने डुबो दिया तो टेन थीटा पे क्या फ़र्क पड़ेगा, गामा माइनस रो क्या होगा। रो वाले लिक्विड में आपने डुबो दिया, जो बॉब का जो डेंसिटी वो सिग्मा है बच्चों, ये लिखा हुआ है sigma density of bob rho density of liquid dielectric constant K है, तो उस पर क्या फ़र्क पड़ेगा, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का सवाल है। फिर आता है बच्चों ये पोटेंशियोमीटर का, E one plus E two equals to five L one, E one minus E two equals to five L two, E one और ई टू का रेशो फाइंड आउट करो। दोनों सीरीज में जुड़े होते हैं, दोनों पैरेलल में जुड़े होते हैं तब बच्चों। फिर आता है बच्चों identify forward and reverse bias, ये तो कुछ ज़्यादा ही स्पेशल है। पी हाई पोटेंशियल पे लो पोटेंशियल पे एन हो तो फॉरवर्ड बायस होगा, पी लो पोटेंशियल पे एन हाई पोटेंशियल पे तो रिवर्स बायस होगा, सबको पता होता है बच्चों, ये कोई बड़ी बात नहीं है। L and C with resistance R <clears throat> in D C circuit, या मैं बोलूँ remember at T equals to zero capacitor C behaves like, ये बच्चों नीट टू थाउजेंड सेवनटीन में भी आया हुआ है, इसी कंसेप्ट पर बेस सवाल था। Capacitor C behaves like conductor और inductor L behaves like open circuit. Long time after where T is equal to infinite closing the key, capacitor C behaves like open circuit और inductor L behaves like a conductor. Okay, eighty seven की बात करें, checking S H M और not from equation, remember sine square omega t is periodic, note S H M check by A equal to d two by x upon d t square is proportional to minus x. Condition of S H M electrostatics में भी काम में आती है बच्चों, ये ध्यान रखना। अट्ठासी की बात करें, पोजीशन ऑफ नोड और anti node in a vibrating stretch string under two condition, both ends और फिक्स या वन एंड फिक्स, ये भी मैंने वीडियो डाल रखा है बच्चों, आप देख सकते हो कितने नोड कितने एंटी नोड बनेंगे एसपी लेसन चैनल पे।
एटी नाइन बात करते हैं R M S velocity and wave velocity. Velocity of sound V R M S root three R T upon V sound gamma R T upon V S upon V R M S equals to gamma by three. For different gas gamma and M may be different, ये भी आपको पता है बच्चों। मोमेंट ऑफ इनर्शिया, ये देखो रिड्यूस मास वाला सिस्टम आ गया बच्चों, ये नीट टू थाउजेंड सिक्सटीन या सेवनटीन आया हुआ है। I equals to दो मास दे रखे थे एम वन एम टू, तो आपको मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना था, दोनों का मल्टीप्लाई बाय दोनों का ऐड कर दो, उसको रिड्यूस मास सिस्टम बोलते हैं, इंटू डी स्क्वायर कर दो, मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ जाएगा। कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम बच्चों हर बार लगाना होता है, I one omega one which is equal to I two omega two. Application point mass string to rotating disc और रिंग, ये आप देख सकते हो। Comparing de Broglie wavelength of electron lambda E lambda P और एनर्जी में बच्चों, फोटोन में सेम एनर्जी के लिए सेम लेमडा के लिए इलेक्ट्रॉन और फोटोन का लेमडा पूछ लेता है बच्चों। Dimension associated with mu naught E naught and van der Waals equation. Mu naught E naught की डायमेंशन के बारे में एक चीज़ बता दूं मैं, ए पी एम टी का बहुत फेमस सवाल था ये कि one upon root mu naught E naught जो होता है वो सी के इक्वल होता है, उसकी जो डायमेंशन होती है मीटर पर सेकंड में निकालते हैं, L T minus one. Charge particle in normally into electric field बच्चों, जस्ट प्रोजेक्टाइल वाला सिस्टम है, इलेक्ट्रिक फील्ड आ जाएगा और कोई बड़ी बात नहीं है इसमें। फिर नाइन्टी फाइव पे बात करते हैं refracting of light from silver mirror. देखो मैंने बोला था ना sine I upon sine A आ जाएगा, ये देखो आ गया sine I upon sine A, direct निकाल सकते हो, सबसे ज़्यादा फेमस सवाल है रे ऑप्टिक्स का। कॉइन ऑन रफ रोटेटिंग बच्चों, omega square R equal to mu S upon G, तो म्यू एस पूछता है omega square R upon G, A P M T two thousand twelfth में भी आया हुआ बच्चों सवाल ये रोटेटिंग वाला। Displacement during last second displacement, ये S zero T T U T plus half T square लगा सकते हो बच्चों, ये वाला कंसेप्ट आपको Kinematics में भी मिल जाएगा बच्चों। बात करते हैं नाइन्टी एट के लिए ऑर्बिटल स्पीड और एस के विलेज स्पीड में रिलेशन। We note जो होता है वो root G M by R होता है, V E root two G M R है, या V naught V root two E V हो गया। ये देखो escape speed from orbit is root two times of the orbital speed, remember nearly forty one percent because root two की value one point four one four होती है, तो increase can make satellites to escape. Rocket repulsion वाला बच्चों देख सकते हो, V D M by D T जो होगा minus M G equal to M A, thrust force वाला कंसेप्ट लगता है इसमें। Current reversal in inductor coil, ये देख सकते हो बच्चों L D I by D T लगाते हैं इंड्यूस वाला, ये भी आया हुआ है बच्चों बहुत बार सवाल, एक इंड्यूस होता है वो L D I by D T आता है। मैन इन ए लिफ्ट पहले बहुत आता था बच्चों, आजकल आना बंद हो गया है ये। M G minus A well accelerating upward, accelerating lower, constant velocity से जाएगी, कोई फर्क नहीं पड़ेगा बच्चों, ध्यान रखना। Blocking condition, spring block system, half M V square, जितना वेलोसिटी दोगे उतनी स्प्रिंग में पोटेंशियल एनर्जी स्टोर हो जाएगी और वो हाफ के एक्स स्क्वायर के इक्वल हो जाएगी। Emission power of black body radiation बच्चों सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, ई जो है वो टी की पावर फोर के प्रोपोर्शनल होता है। Temperature must be in kelvin, दिमाग में डाल लेना इस बात को। साइक्लिक साइक्लिक थर्मोडायनेमिक प्रोसेस बच्चों, during one cyclic delta U zero होता है बच्चों, वन कंप्लीट साइकिल आपको भी पता है। और अभी तो वो नीट टू थाउजेंड नाइनटीन में तो delta Q equal to zero आया था बच्चों, वो वाला सवाल था।
एफिशिएंसी नीटा निकालोगे बच्चों, सम ऑफ ऑल डब्ल्यू और Q divided by sum of all positive Q only, आपके पास नीटा आ जाएगा बच्चों। Block gently lower onto rough horizontal surface, S equals to V square upon two mu g, stopping time V upon mu g, ये भी ए I P M T में आया हुआ है V square upon two mu g वाला, ये भी ए I P M T में आया हुआ है we upon mu जी वाला, ये ध्यान रखने बच्चों आपको। Average translational kinetic energy three by two K T, five by two K T, six by two K T, three rotational, three rotational, zero rotational, ये आपको डिग्री ऑफ फ्रीडम याद रखने हैं बच्चों मोनोडाइटमिक, डायटमिक, पॉलीटमिक के लिए। फिर ऑर्डर ऑफ लैम्डा और F electromagnetic wave, Ravi Mohan is very useful to excellent guy, ये आप इसे याद रख सकते हो। Radio wave, microwave, in infrared, visible, U V light, X-ray और गामा रे, इंक्रीजिंग फ्रिक्वेंसी और डिक्रीजिंग वेवलेंथ। कभी कभार इस पर भी सवाल पूछ लेता बच्चों आपको ऑर्डर जमाने के लिए। एक्सिस प्रेशर बच्चों बबल में, ये आपको इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में भी काम में आ जाएगा और ये आपको सरफेस टेंशन वाले चैप्टर में भी काम में आएगा, आप इसको भी नोट करके रखिएगा बच्चों। ब्रेकिंग स्ट्रेस वाला, ब्रेकिंग स्ट्रेस आपको पता है बच्चों, ये <clears throat> elasticity वाले चैप्टर से है। सिग्मा जो है वो maximum stress material can be tolerate, ये वाला कंसेप्ट एक बार देख लेना बच्चों आप भी, इंपॉर्टेंट है। दसवां distance of closest approach A I triple E में तो आया हुआ ही है कि नीट में भी आ सकता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है। आर मिनिमम जो होता है वो K two Z E square divided by half M U square, chapter का नाम है एटम। ग्यारहवा बुलेट वाला बच्चों, बुलेट वाला नीट टू थाउजेंड सेवनटीन में आया हुआ बच्चों, ये आप देख सकते हो कितना हाइट तक ऊपर जाएगा। ये वाला फॉर्मूला लगाना था, U equals to capital M plus small m divided by M into root two G H. ये केवल इनइलास्टिक कोलिजन से है बच्चों, दोनों चिपक के एक साथ चलेंगे, बुलेट प्लस ब्लॉक। फिर आता है बच्चों एक सौ बारह प्रॉपर्टीज ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, इसमें Poynting vector, E cross B की जो डायरेक्शन होती है वो वेव की डायरेक्शन को शो करती है। ई और बी दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं, दोनों के बीच में फेज डिफरेंस जीरो होता है। चारों इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के लिए। और इसके अलावा एक चीज़ और बता दूं, डिस्प्लेसमेंट करंट का फंडा पड़ जाना। Cell with external resistance net E M F E होगा, अराउंड लूप चलोगे बच्चों, किरचॉफ लगाओ सबसे बेस्ट, किरचॉफ के अलावा कोई चीज़ ही नहीं है। या नोडल एनालिसिस से भी आप सोल्व कर सकते हो। मैक्सिमम पावर के लिए सबसे इंपॉर्टेंट कंडीशन कैपिटल आर जो है वो स्मॉल are के बराबर होना चाहिए। P equals to E square upon four R आता है बच्चों, आप देख सकते हो इसका ग्राफ। फिर आता है electric field between the plates of a charge capacitor equals to V by D या sigma upon epsilon naught. Field produce by individual plates जो होगा बच्चों वो sigma upon two epsilon naught हो जाएगा। डाई इलेक्ट्रिक कैपेसिटर डालोगे बच्चों, याद रखना ई जो होता है वो के के टाइम्स कम हो जाता है, वी जो होता है वो के टाइम्स कम हो जाता है, एफ जो होता है वो के टाइम्स कम हो जाता है, लेकिन सी जो होता है वो के टाइम्स बढ़ जाता है।
फिर effective velocity and horizontal range of jet, ये ये भी बच्चों इंपॉर्टेंट सवाल है। इसमें आपको पूछा जाता है कि कितनी रेंज पर जाएगा, कितनी हाइट से जाएगा, बाहर निकलते समय इफ्लक्स वेलोसिटी कितना होगा। ये तो क्या नहीं टू थाउजेंड नाइनटीन में भी आया हुआ है, मैंने जो सवाल बोल दिया इफ्लक्स वेलोसिटी वाला, ये रूट टू जी एस वाला बच्चों, ये हाइट वाला कंसेप्ट देख के जाना आप, बिल्कुल फ्लूइड मैकेनिक्स का है बच्चों ये। फिर आता है बच्चों गायरो मैग्नेटिक रेशो, सबसे ज़्यादा M equals to Q L upon two M, सबसे इंपॉर्टेंट सवाल है बच्चों ये गायरो मैग्नेटिक रेशो। बता दूं कौन से चैप्टर से, ये मैग्नेटिज्म वाले चैप्टर से है बच्चों। बैलेंस व्हीटस्टोन ब्रिज या बैलेंस मीटर ब्रिज बच्चों, ये तो खैर आता ही आता है हर साल का, ये तो मीटर ब्रिज और व्हीटस्टोन ब्रिज तो वही are one are to का ratio, R three R four की रेशो आ जाएगा तो बैलेंस हो जाएगा। गैल्वेनोमीटर में कोई करंट नहीं जाएगी बच्चों, गैल्वेनोमीटर को हटा भी दोगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। फिर आता बच्चों जंक्शन लो अप्लाई, ये direct formula I one I two I three zero रख लोगे, V one minus V naught upon R one, V two minus V naught upon R two, V three minus V naught upon R three equal to zero कर दोगे, आंसर आ जाएगा। फिर आता है small object projected towards heavier at elastic collision बच्चों, कितना मास में डिफरेंस आएगा, कितना एनर्जी में डिफरेंस आएगा या कितना एनर्जी लॉस होगा, वो आपको सब देखना है बच्चों। पेंडुलम बच्चों ये NEET टू थाउजेंड सेवनटीन में आया हुआ है शायद ये, या टू थाउजेंड नाइनटीन में भी आया था, आइडिया नहीं है। Tan theta A by G के इक्वल होता है, इसमें सूडो फोर्स वाला कंसेप्ट लगता है बच्चों, T equal to M root G square plus A square where G effective equal to root G square plus A square. Banking of track सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बच्चों, tan theta equal to V square upon R G सबसे ज़्यादा, या डेल्टा एच अपॉन डब्ल्यू भी लगा सकते हो। डेल्टा एच के level difference between inner outer edge और V W equal to width of the road. आपको पता है बच्चों रोड थोड़ा ऊपर उठा के बनाया जाता है, वो इसी वजह से बनाते हैं। फिर आता है बच्चों magnetic induction B at the centre of current carrying equilateral triangle, square, hexagon और सर्कल, चारों के लिए देख के जाना बच्चों। एक जीरो वो सिमेट्री वाला कंसेप्ट भी देख के जाना जिसमें सेंटर पे जीरो होता है। एक मैग्नेटिक फोर्स बिटवीन करंट्स बच्चों, force per unit length F by L equals to mu naught I one I two upon two pi D. Parallel attraction में होगा बच्चों, दोनों एक एक ही डायरेक्शन में जाओगे तो अट्रैक्शन और दोनों अपोजिट डायरेक्शन में जाएंगे तो रिवर्स होगा बच्चों। ये जो ये तो पर यूनिट पे लेंथ पे फोर्स हो गया, ये टोटल फोर्स हो गया दूसरी इक्वेशन। एक सौ चौबीस पे वर्चुअल इमेज बच्चों देख सकते हो आप, वर्चुअल ऑब्जेक्ट फॉर लेंस और mirror, rays of light converge to at a point P, a lens और mirror is placed at a distance D in front of P, take U equals to plus D. ये आप साइन कन्वेंशन लेके इस प्रोफाइल को चेक कर सकते हो। एफिशिएंसी ऑफ कार्नोट इंजन सबसे ज़्यादा important, eta equals to Q one minus Q two upon Q one या one minus Q two by Q one या one minus T two by T one. T one is source of temperature, source और सिंक का temperature, Q one heat absorb और हीट रिजेक्टेड बच्चों। फिर कैपिलरी राइज आ सकता है बच्चों, in tube insufficient length rise जो भी है बच्चों, ये फ्लूइड मैकेनिक्स में है बच्चों, देख लेना, सरफेस टेंशन में आता है कैपिलरी राइज का। ये आ गया जीरो मैग्नेटिक फील्ड वाला सिमेट्रिक कंसेप्ट। ये आ गया पार्ट ऑफ लेंस ब्लॉक और ब्लैक पेंटेड करोगे तो बच्चों क्या होगा, कितना जो होगा इंटेंसिटी कम होगी, कितनी बढ़ जाएगी, वो सारा ये है।
L C oscillation में omega equal to one upon root L C या F equal to one upon two pi root L C, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट। ये आ गया बच्चों पल्स वाला मेंस का सवाल है बच्चों ये। वी कितना होगा रूट जी वाई, टी कितना होगा two root L by G, V upon lambda constant होगा सबसे ज़्यादा। एक रोड लगा दी उसमें पल्स आएगी, कितने वेलोसिटी पे जाएगी, टॉप पर कितना वेलोसिटी, बीच में कितना, लास्ट एंड पे कितना, वो आप देख सकते हो। स्टोक्स लॉ टर्मिनल वेलोसिटी बच्चों F equal to six pi eta R V, Stokes law fluid mechanics का सवाल है बच्चों, देख सकते हो। टर्मिनल वेलोसिटी बस एक फॉर्मूला याद रखना है इसमें तो, V T equal to two by nine two by nine R square G upon eta rho S minus rho L. ये आ गया बच्चों सबके मोमेंट ऑफ इनर्शिया याद रखने हैं, I equal to M R square, disc का, रिंग का, स्फेयर का, because इसमें ये तब काम में आते हैं बच्चों, इसमें K square upon R square का रिलेशन याद रखना पड़ता है, क्योंकि आपको बोलता है एक इंक्लाइन प्लेन पर डिस्क, रिंग, स्फेयर सबको आपने एक साथ गिराया तो कौन जमीन पर पहले पूछेगा, किसका वेलोसिटी ज़्यादा होगा, किसको टाइम ज़्यादा लगेगा, वो कंसेप्ट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Voltage relation in L C R circuit, A C don't write E equal to V R V L L C, याद रखना V R square plus V L minus V C का होल स्क्वायर, ये रॉन्ग हो गया, ये राइट है, गलती मत करना। ये भी बच्चों इंपॉर्टेंट है, force between identical charge, F E upon, ये ये याद रख लो बस आप तो, रिमेंबर एक formula F M upon F E equal to V by C का होल स्क्वायर। ये आ गया बच्चों acceleration G sine theta, K square upon R square किसके लिए ज़्यादा होगा, किसके लिए कम होगा, कौन जमीन पर पहले पहुंचेगा, किसका एक्सेलरेशन ज़्यादा, किसका टाइम ज़्यादा। एक सौ छत्तीस में बात करते हैं बच्चों इक्विलिब्रियम एंड मैक्सिमम डिफॉर्मेशन, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बच्चों, वर्क एनर्जी पावर का सवाल है स्प्रिंग से। एक्स मैक्सिमम ये टू एम जी बाई के होगा, ये पहले एम जी बाई के होगा, ये टू ए हो जाएगा, जहाँ ए ऑसिलेशन एम्पलीट्यूड है बच्चों। ये आ गया बच्चों कॉन्टेक्ट नेट एंगुलर मोमेंटम लगाना, ये आपने क्लासरूम में भी पढ़ रखा होगा, एक बार देख लेना इसको। टाइम पीरियड बच्चों सिंपल पेंडुलम के लिए two pi root L by G, spring के लिए two pi root M by K। किस किस पर डिपेंड करता है, कितना टाइम करूंगा तो टाइम पीरियड कितना टाइम हो जाएगा वो आपको देखना है। फिर एस एच एम की बात करते हैं, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये तो Y equal to A sine omega t plus B cos omega t function, ये आएगा ये बच्चों सवाल। Resultant amplitude under root A square plus B square होगा और वाई जो होगा under root A square plus B square sine omega t plus phi हो जाएगा। ये रिजल्टेंट फेज लिखोगे तो tan inverse B by A हो जाएगा। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, देख के जाना इसको तो, किस किस में काम में आता है, ए सी में, एस एच एम में, वेव में, सब जगह। Work related to surface tension, W equal to surface tension into change in area, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट NEET two thousand sixteen में भी आया हुआ है बच्चों ये सवाल, I think fifteen या सिक्सटीन में देख सकते हो आप। साबुन के बुलबुले में चेंज करोगे तो कितना आएगा, या रेक्टेंगुलर प्लेट में करोगे तो कितना आएगा।
बोर मॉडल में एन और जेड की डिपेंडेंस सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसको टू टाइम्स कर दिया, इसको थ्री टाइम्स कर दिया, इसको फोर टाइम्स कर दिया। एनर्जी में क्या चेंज आएगा, रेडियस में, वेलोसिटी में, टाइम पीरियड में, फ्रीक्वेंसी में, एंगुलर मोमेंटम में, मैग्नेटिक एम में, किसी में भी चेंज पूछ सकता है, बस थोड़ा सा इसको टिप्स पे रखना है। कॉम्बिनेशन ऑफ इंडक्टर्स, सीरीज में लगा होगा तो L one plus L two, parallel में लगा होगा तो L one L two divide by L one plus L two, just as resistance. Waxing of tuning fork बच्चों, वैक्सिंग करोगे तो फ्रीक्वेंसी इंक्रीज होगी, डिक्रीज होगी, वो आप वेव वाले चैप्टर में देख सकते हो बच्चों। मैग्नेटिक हाइस्ट्रेसिस लूप बच्चों जेईई मेन टू थाउजेंड नाइनटीन में भी आया हुआ है, ट्वेंटी में भी आया था, ये नीट में भी आया हुआ है। एरिया अंडर the loop क्या देता है, एनर्जी डेसिपेशन पर साइकिल, ये आपको याद होना चाहिए बच्चों कि कंडक्टिंग वायर वाला देखते हैं। अब नेक्स्ट वाला वन फोर्टी फाइव कंडक्टिंग wire जो है बच्चों और जो चार्ज पार्टिकल है उसमें रिलेशन, ये आपको नोट्स में लिखा होगा बच्चों जब टीचर्स ने पढ़ाया होगा, ये दोनों देख के जाना एक बार। ये सबसे ज़्यादा स्प्रिंग कटिंग वाला सिस्टम, एक काट के सीरीज में लगा दे, पैरेलल में लगा दे, के इफेक्टिव कितना होगा, क्या फ़र्क पड़ेगा बच्चों। इसी से आप टाइम पीरियड निकाल सकते हो, इसी से आप फ्रीक्वेंसी निकाल सकते हो। फिर आता बच्चों जगलर वाला सिस्टम, Kinematics का सबसे ज़्यादा सवाल, अच्छा सवाल पूछा जाता है कि इतनी बॉल फेंकेगा तो कितने टाइम में कितनी बॉल आएंगी, कितनी हाइट मैक्सिमम होगी। क्रिटिकल हाइट बच्चों, एच, ये एक सवाल सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, H is greater than five by two R वाला। वन फोर्टी नाइन की बात करें फेज डिफरेंस बच्चों, कॉमन बेस में फाइव जीरो होता है, कॉमन इमीटर में फाइव पाई या एक सौ अस्सी रेडियन होता है बच्चों, एंटी फेज में होता है, एन सी ई आर टी की लाइन है ये। वन फिफ्टी की बात करें आइसोथर्मल एडियाबेटिक प्रोसेस बच्चों, किसका स्लोप ज़्यादा होगा, किसमें D P by D V कितना होगा, बल्क मॉड्यूलस कितना होगा, एक बार देखना है आपको ये। Potential energy, kinetic energy, half m omega square x square, ये a square minus x square होता है, टोटल एनर्जी होती है half m omega square a square. याद रखना eight x equals to plus minus a by root two, u equals to k equals to a by two होगी। और ये भी पोजीशन याद कर सकते हो, equals to a by two पर यू जो होगा वो ई बाई फोर हो जाएगा ट्वेंटी फाइव परसेंट, और काइनेटिक एनर्जी होगी थ्री बाई फोर या सेवेंटी फाइव परसेंट हो जाएगी। एक बच्चों ये small object release from a top of a smooth sphere, सबसे ज़्यादा याद रखना cos theta two by three होगा बच्चों। ये टू बाई थ्री वाला तो कंसेप्ट बहुत बार पूछा गया बच्चों, अलग अलग इंस्टीट्यूट की टेस्ट सीरीज में डाला जाता है ये सवाल। डेप्थ से आर बाई थ्री होगी तो ऊपर से height five five by three होगी। Magnetic produce by telescope, F naught plus F E, magnification होगा minus F naught upon F E. Stand eye के लिए जहाँ final image D equal to twenty five centimetre पे बने तो फॉर्मूला ये आएगा। फिर आता बच्चों डिस्प्लेसिंग या lifting of mass and initial potential energy, final potential energy, work done, दोनों को माइनस कर दोगे आपका आंसर आ जाएगा। फिर बात करते हैं बच्चों वन फिफ्टी फाइव में work done to rotate dipole, तो equals to P E sine theta वाला या U equals to M B cos theta वाला, work done P E cos theta one minus cos theta two, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट। यही मैग्नेटिक डाइपोल है, ये इलेक्ट्रिक डाइपोल है, बस वर्ड चेंज है। Application of Gauss theorem, linear charge के लिए two k lambda by r या lambda upon two pi epsilon naught r सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट। चार्ज शीट के लिए भी पूछ सकता है, स्फीयर के लिए भी पूछ सकता है।
सिल्वर मिरर बच्चों लेंसिंग के लिए, इस पर सिल्वरिंग कर दी तो ये डायरेक्ट फॉर्मूला याद रख सकते हो आप, एफ सी इक्वल्स टू ये वाला, ये आपको नोट्स में भी लिखवाया होगा बच्चों। बूस्टर एंगल इन पोलराइजेशन याद रखना, mu equals to tan I, ये बच्चों वेव ऑप्टिक्स का सवाल है। Block pressed against rough vertical wall बच्चों फ्रिक्शन का सवाल है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ब्लॉक वाला, तो ब्लॉक नीचे जाएगा नहीं जाएगा। ये आ गया बच्चों शिफ्टिंग वाला सवाल जो अपन ने पहले डिस्कस कर लिया, डेंसर टू रेयर में एक बार और देख लेना इसको। फ्रिंज वाला, fringe just in front of one slit वाला वाई डी एस सी का सवाल है बच्चों, ये भी देख सकते हो आप। और ये तो खैर है ही Kinematics की जान, A equals to D V by D T, V equals to D V by D S या D V by D X, D X by D T वाले सवाल बच्चों। जब ये भी याद रखना है भाई लोगों कि जब एक्सेलरेशन कांस्टेंट होगा तभी तीनों इक्वेशन लगेगी, नहीं तो नहीं लगेगी कुछ भी। स्टॉपिंग डिस्टेंस सबसे ज़्यादा important formula U square upon two D और T equals to U by D, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बच्चों, रिटार्डेशन है ये। Charge flow through the key capacitor बच्चों, difference charge flow through के, एक बार इसको देख लेना बच्चों, ये कैपेसिटर में आया हुआ सवाल है, हालांकि इतना हार्ड नहीं आता नीट में, फिर भी आप एक बार चेक कर लेना बच्चों। Ascent और डिसेंट ऑफ रोलिंग ऑब्जेक्ट, ये याद रखना, टोटल काइनेटिक एनर्जी कितना चेंज होगा, ये नीट टू थाउजेंड थर्टीन में है बच्चों, ये इसकी वो दे रखी थी आपको हाइट और आपको पूछा था कि कौन सा ये ऑब्जेक्ट है, रिंग है कि डिस्क है क्या है, ये याद रखना आपको। Total kinetic energy delta Q half M E one plus K square, K square upon R square तो सबके याद करने ही है आपको। फिर आता बच्चों B due to straight current, हालांकि एन सी ई आर टी में तो नहीं है ये, फिर भी आपको एक बार पढ़ के जाना है बच्चों, ये डेरिवेशन एन सी ई आर टी में नहीं दिया हुआ है, फिर भी आपको पढ़ लेना है, क्योंकि एन सी ई आर टी में ज़्यादातर सवाल जो दे रखे हैं वो <clears throat> वो इसके नहीं हैं बच्चों, वो अलग अलग टॉपिक्स के दे रखे हैं। टोरॉइड हो गया, वो भी पढ़ जाना है एक बार, ये तो है ये। Maximum N B omega cos omega T बच्चों, या E equals to E naught sine omega T, A C वाला सिस्टम, हालांकि पढ़ाते इसको मैं ई एम आई में है लेकिन काम में ए सी में भी आता है। रोटर में कोई बालक दौड़ रहा है बच्चों, omega root root G upon mu S into R, rotor वाला डेथ वेल जिसको आप बोलते हो। Block at rest over rough inclined plane बच्चों, नॉर्मल रिएक्शन कितना लगेगा, फ्रिक्शन फोर्स कितना लगेगा, ब्लॉक नीचे आएगा या नहीं आएगा। ये आ गया बच्चों ओब्लिक प्रोजेक्टाइल मोशन, इसमें रेंज का फॉर्मूला पूछेगा आपको, F perpendicular tan alpha half tan theta के इक्वल होगा। मीन फ्री पाथ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट मीन फ्री पाथ बच्चों, ए I P M T दो हज़ार चौदह में भी आया हुआ है mean free path, J E E main two thousand nineteen में भी आया हुआ है, ट्वेंटी में जनवरी में भी आया हुआ है, और शायद अभी अब इसमें सितंबर में भी आया था।
Linear P V curve thermodynamics में देख के जाना है बच्चों सबको, इसके सवाल कैसे सॉल्व करते हैं यहाँ पे आपको दिया हुआ है, वैसे ट्रिक आप पढ़ सकते हो उसको। एडियाबेटिक कर्व बच्चों किसका स्लोप ज़्यादा होगा, किसके लिए कम होगा, monoatomic, diatomic, polyatomic. Torque, tau is equal to M B sine theta, M को बिना या टो इक्वल्स टू बिना साइन थीटा, देख सकते हो बच्चों। मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर में करंट सेंसिटिविटी, वोल्टेज सेंसिटिविटी आया हुआ बच्चों, ये टू थाउजेंड सेवनटीन या एटीन में आया हुआ है शायद मेरे हिसाब से। टेंशन इन करंट कैरिंग बच्चों टी इक्वल्स टू, ये मैं आपको डायरेक्ट ट्रिक बताता हूँ, R B I Reserve Bank of India से याद रख सकते हो, T equals to R B I से याद कर लो उसको, सबसे ज़्यादा बेस्ट है ये। Tension in circular loop, derivation पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। एंगल ऑफ डिप, ये cot square phi equals to cot square phi one plus cot square phi two, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बच्चों, आया हुआ भी है ये सवाल, सेवनटीन या एटीन में आया था शायद। ऑब्जेक्ट कोलाइडिंग इलास्टिकली बच्चों किसी बड़े वॉल से टकराए तो कितना चेंज आएगा, ये कंसेप्ट देख के जाना है आपको। ये आ गया बच्चों release from H one bounce back to H two, ये अप्रोचिंग स्टेप ये आया हुआ बच्चों, नीट टू थाउजेंड फिफ्टीन में आया हुआ, जब ये ए पी एम टी हुआ था, री ए पी एम टी, उसमें आया था ये सवाल, उसका आंसर था शायद ट्वेंटी मीटर पर सेकंड मेरे हिसाब से। सेवेंटी नाइन की बात करें L C R in series circuit बच्चों आपको किरचॉफ लगाना है और कुछ नहीं करना है इसमें, जैसा किरचॉफ लगाते आए हो बस इसमें एल और जुड़ गया और कुछ नहीं है। ये आ गया बच्चों फटने वाला सवाल, object explode at highest point of projectile, centre of mass का कंसेप्ट लगता है बच्चों इसमें। ये थ्री you cos theta वाला सवाल तो बच्चों हर हर एग्जाम या कि मैक्सिमम एग्जाम में आपको मिल जाएगा ये three u cos theta. Work performing related to satellite बच्चों, W equals to E two minus E one, ये कंसेप्ट पहले पढ़ रखा है। लॉन्चिंग वाला सवाल भी देख जाना। या क्या बच्चों इतनी बार बाउंस करेगी, कब जाके रुकेगी, कितना टाइम लगेगा, कितनी टाइम्स बाउंस होगा, ये सारी चीज़ें हैं बच्चों। ये कोलिजन चैप्टर से एक बार देख लेना, ये हर शीट में मिल जाएगा आपको। वैसे concept of pseudo force A equals to G cot alpha बच्चों, ये टू थाउजेंड सेवनटीन में भी आया भाई, बहुत बार सवाल रिपीट हो गया ये G cot alpha G tan alpha वाला, ये ए ट्रिपल ई से रिपीट होता आ रहा है टू थाउजेंड टू या थ्री से। सिग्निफिकेंट फिगर बच्चों एक बार एन सी ई आर टी का एग्जाम्पल जरूर जरूर देख लेना सिग्निफिकेंट फिगर के बच्चों। एरर एनालिसिस में सबसे ज़्यादा वो पावर वाला सवाल आता है बच्चों, ये वाला example P equals to A cube B square root C O D, यही सवाल मैंने तो ज़्यादातर नीट में देखा ही यही सवाल है और कोई सवाल दिखता ही नहीं मेरे को तो इसमें एरर में, तो या तो डायमेंशन से पूछेगा या एरर में पूछेगा। ये आ गया बच्चों एस्केप वेलोसिटी के सारे फंडे, मास कितने टाइम कर दे, रेडियस कितने टाइम कर दे तो एस्केप वेलोसिटी कितने टाइम हो जाएगी, ध्यान रखना है इसको। Trajectory equation y equals to x tan theta minus g g x square upon two u square cos square theta, याद रखनी है आपको, हॉरिजेंटल में ऑब्लिक में दोनों में। Motional E M F E equals to B V L, F equals to B square V square L square upon R, power वाला ध्यान रखना है बच्चों, ये भी एन सी ई आर टी का यही है फंडा।
ये आ गया half B omega L square, very very important. चाहे डिस्क को दौड़ाओ चाहे रोड को दौड़ाओ, उधर रेडियस आ जाएगी उधर लेंथ आ जाएगी और कोई चेंज नहीं आएगा बच्चों। ये एन टाइनी ड्रॉप से एक बिग ड्रॉप बनाओगे बच्चों तो एनर्जी में कितना चेंज आएगा, कितनी रेडियस किसकी कितनी होगी, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट। ये बच्चों ए I P M T दो हज़ार चौदह में आया हुआ है ये टाइनी ड्रॉप्स वाला सिस्टम। ये आ गया स्फेरिकल सॉलिड बच्चों, बल्क मॉडुलस फ्लूइड मैकेनिक्स से आया हुआ है बच्चों, ये भी सवाल देख लेना इसको एक बार। Spherical solid taken to depth height पे। ये आ गया वर्टिकल रोड वाला बच्चों, सेल्फ इलोंगेशन पूछता है इलास्टिसिटी वाले चैप्टर से, डायरेक्ट याद रखना है M G L upon two A Y. ये आ गया elastic rod as a spring बच्चों, स्प्रिंग के सवाल आप इलास्टिसिटी से कैसे सॉल्व करोगे वो इसमें गिवन है, आप एक बार चेक कर लीजिएगा बच्चों। ये आ गया basic resistance to gamma maximum, gamma C P by C V, C V R upon gamma minus one, NEET two thousand thirteen में जाके देख लेना, ये सवाल मिल जाएगा। C P equals to gamma R upon gamma minus one. ये ग्राम स्पेसिफिक हीट देख लेना बच्चों, मिक्सचर वाले सवाल ज़्यादातर आते हैं, प्लीज़। ये आ गया बच्चों पेरिफेरल पॉइंट वेलोसिटी किस पर कितना होगा, root two V naught, two V naught, zero, root two V naught और we not, देख जाना बच्चों। रोलिंग विदाउट स्लीपिंग, सारे सवाल इसी पे बेस्ड आते हैं। ये आ गया moment of inertia of remaining body, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बच्चों, जेई तक को नहीं छोड़ा इसने तो, तो नीट में तो आना ही आना है। वही एक स्पेयर में से आर बाई टू का स्पेयर कट कर दिया तो उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना होगा, या इसी पे आप सेंटर ऑफ मास का सवाल बना दो। ये आ गया location of centre of mass, हालांकि लोकेशन ऑफ सेंटर ऑफ मास पे तो कम ही सवाल पूछता है, वो कटिंग वाले सवाल पूछते हैं ज़्यादा। रॉड वाला जरूर देख के जाना है बच्चों, सेंटर ऑफ मास की इक्वेशन क्या होगी, एक्स सेंटर ऑफ मास वाला रॉड वाला। एटवुड मशीन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बच्चों, two M one M two G divided by M one plus M two. और लास्ट बात करते हैं viscous force, F equals to eta A del V upon del X. So बच्चों प्लीज़ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा इस वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, और अगर व्यूज़ अच्छे हो जाते हैं तो मैं आपको ये जो पीडी ये जो बुक जिससे मैं आपको ये बता रहा हूँ ये आपको पीडीएफ में दे दूंगा बच्चों। सो प्लीज़ लाइक कीजिए, thank you.